साथियों, ब्रजभूमि ने हमेशा से ही पूरे देश को, पूरे विश्व को, पूरी मानवता को, जीवन को प्रेरित किया है। आज पूरा विश्व पर्यावरण संरक्षण के लिए, पेड़ पौधों के बचाने के लिए पूरी दुनिया को रोल मॉडल ढूंढ रहा है। लेकिन भारत के पास भगवान श्री कृष्ण जैसा प्रेरणा स्रोत हमेशा से रहा है, जिनकी कल्पना ही पर्यावरण प्रेम के बिना अधूरी है। आप जरा सोचिए, कालिंदी जिसको हम यमुना कह के पुकारते हैं, वैजयंती माला, मयूर पंख, बांस की बांसुरी, कदम की छांव और हरी भरी घास चरती उनकी धेनु, क्या इसके बिना श्री कृष्ण की तस्वीर पूरी हो सकती है? हो सकती है क्या? क्या दूध, दही, माखन के बिना बाल गोपाल की कल्पना कोई कर सकता है क्या? कर सकता है क्या? साथियों, प्रकृति, पर्यावरण और पशुधन के बिना जितने अधूरे खुद हमारे आराध्य नजर आते हैं, उतना ही अधूरापन हमें भारत में भी नजर आएगा। पर्यावरण और पशुधन हमेशा से भारत के आर्थिक चिंतन का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा रहा। यही कारण है कि चाहे स्वच्छ भारत हो, जल जीवन मिशन हो, या फिर कृषि और पशुपालन को प्रोत्साहन, प्रकृति और आर्थिक विकास में संतुलन बनाकर ही हम सशक्त और नए भारत के निर्माण की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। भाई और बहनों, इसी चिंतन को आगे बढ़ाते हुए आज अनेक बड़े संकल्प हमने यहां लिए हैं और मैं मानता हूं देश के कोटि कोटि पशुओं के लिए, पर्यावरण के लिए, पर्यटन के लिए ऐसा कार्यक्रम आरंभ करने के लिए व्रज भूमि से बेहतर हिंदुस्तान में कोई स्थान नहीं हो सकता। थोड़ी देर पहले स्वच्छता ही सेवा अभियान की शुरुआत की गई है। नेशनल एनिमल डिजीज उस कंट्रोल प्रोग्राम को भी लॉन्च किया गया है। पशुओं के स्वास्थ्य, संवर्धन, पोषण और डेयरी उद्योग से जुड़ी कुछ अन्य योजनाएं भी शुरू हुई है। इसके अलावा मथुरा के इंफ्रास्ट्रक्चर और पर्यटन से जुड़े कई प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास और उद्घाटन भी आज हुआ है। इन योजनाओं, परियोजनाओं के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। और मेरे लिए प्रसन्नता का विषय है कि आज हिंदुस्तान के सभी कृषि विज्ञान केंद्रों में उस उस क्षेत्र के हजारों किसान एक एक केंद्र पर इकट्ठे होकर के इस पूरे नजारे का अनुभव कर रहे हैं। कोटि कोटि किसान और पशुपालक आज व्रज भूमि के साथ टेक्नोलॉजी से सीधे जुड़े हुए हैं। उनको भी मैं नमन करता हूं, उनको भी शुभकामनाएं देता हूं।